बाउजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेट काईट पीपोल्स वोईस और पेल आइकन दबाए कारेकाल में जितना लोगों को तकलीफ हुई है उसको बिल्कुल भी बुलाया नहीं जा सकता अभी जे कुछी देर पहले बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो माया वदीजी ने अपने ट्वीटर अकाउंट से लिका है सोचने की जरूरत है इसके आगे मसपा सुप्रीमो माया वदी जिन लिकाय की देश की लगवाग 130 करोड जन्चंक्या में सबसे अधिक गरीब बेरोजगार किसान प्रवासी मलदूर महिलाए आधी का जीवन तो यहां पहले से भी अधिक कष्ट दायक ही बना हुआ है जो अती दुकत है इसे जल्दी से बुलाया नहीं जा सकता उन्होंने कहा कि केंदर को अपनी नीतिया और कारे साली के बारे में खुल कर मन्चे जरूर समिक्षा करनी चाहिए और जहां पर भी इनकी कमिया रही है उनको केंदर सरकार परदा डालने की बजाए दूर करने की कोशिश करे उन्होंने कहा कि बहुजंसवाज पार्टी देश और जट्ता की खित में यही केंदर सरकार को सला देना चाहती है तो यानि कि बहुत जंसवाज पार्टी की सुप्रेमो माया वतीजे ने यहां पर आपको उतादे के कुल मिला कर ये बड़ी बात कही है उन्होंने कहाएगी केंदर सरकार को अपनी नाकामी ओपर परदा नहीं डालना चाहिए उनको समिक्षा करके दूर करने की जरूरत है उन्होंने कहा कि मोधी सरकार का 6 एक साल जो है 6 साल हो रहा है एक साल दूसरे कारेकाल का वो पूरी तरीके से विवादों में गिरा रहा है इसको लेकर भी आप जंता और देश के खित में केंदर सरकार को सोचने के जरूरत है तो जाने कि मोधी सरकार के दूसरे कारिय काल का एक साल पूरा होने पर यहां पर बसपा सुप्रीमो मावती जिने परदान मंत्री नरेंद्र मोधी की सरकार पर जम करनी साना साधा और कहीं बाते उन्होंने कहीं है कि केंदर चरकार को बहुचन समाज पार्टी से ये सीक और सला लेने की जोरत मिलें इस नए वीडियो और नए अप्टेटों के साथ एपीवी नियूज बेरे रिपोर्ट लगनाओ